अगर आप इसी तरह से टेक वीडियो और डेली टेक न्यूज़ चाहते हैं और किसी भी गवर्नमेंट जॉब या O level की तैयारी करना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें इस रेड बटन को दबा के, और साथ ही इसके बगल में आप देख रहे होंगे बेल आइकन दिख रहा होगा, इसको जरूर आप क्लिक किया करें। तो उससे क्या होगा, आपको जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी हमारे चैनल पे आपके पास मैसेज के द्वारा आ जाएगी, जिससे आप उसको आसानी से देख सकते हैं। और इससे आपको एकदम फ्री है, आपको सब्सक्राइब करने से कोई पैसा नहीं कटता है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं।
Welcome TechVideo Guru, मैं आपका विकास आपको अपने चैनल में फिर स्वागत करता हूं। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो NIELIT O A level internet के मॉक टेस्ट सीरीज आपकी चल रही थी, तो हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको प्रोवाइड की जा रही है। तो प्लीज़ इसी तरह से देखते रहें, आपको काफ़ी हेल्पफुल होंगी। तो ये वीडियो आपको आपकी ICT और इंटरनेट दोनों के एग्जाम में आपकी हेल्पफुल होंगी। तो ये हिंदी का पार्ट सेकंड है और आपको इंग्लिश के भी सॉल्व करवाए जा रहे हैं, तो दोनों वीडियो को मिलाकर देखें और आपको काफ़ी हेल्पफुल होंगे वीडियो। तो चलिए देखते हैं किस प्रकार का मॉक टेस्ट है पार्ट नंबर 2 में। तो पहला क्वेश्चन है, वेबसाइट को नेविगेट करने के लिए यूज़र को किस में प्रवेश करना होता है? तो फर्स्ट का ऑप्शन बनेगा आपका ए, URL में आपको जाना होता है वेबसाइट पे नेविगेट करने के लिए। फर्स्ट का ऑप्शन बनेगा ए। सेकंड नंबर पर चलते हैं, निम्न में से कौन सा सर्च इंजन है? आपको सर्च इंजन पहचानना है। गूगल, अल्टा विस्टा, याहू, तो ये सारे आपको सभी सर्च इंजन है। तो सेकंड का ऑप्शन बनेगा डी। सिंपल सा क्वेश्चन है। थर्ड नंबर पर चलते हैं, इंटरनेट पर किसी दूसरे के मेल बॉक्स में संदेश भेजना आपको क्या कहलाता है? तो आपको किसी को ईमेल भेजना है तो उसको ईमेल ही कहते हैं किसी मेल बॉक्स में। तो थर्ड का ऑप्शन बनेगा आपका डी, ईमेल। फोर्थ नंबर पे चलते हैं, बहुत बेसिक से क्वेश्चन है आपके। निम्न में से कौन एक प्रकार का प्रोटोकॉल है आपका पहचानना है इसमें से। तो रैम, DBA या ASCLL, तो ये सब अलग है आपके। TCP/IP आपका जो है इंटरनेट प्रोटोकॉल है। तो फोर्थ का ऑप्शन बनेगा डी। 5 नंबर पर चलते हैं, विशेष सूचना से संबंधित परिणाम प्राप्त करने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो फिफ्थ का ऑप्शन बनेगा आपका C, search engine. Search engine के माध्यम से आप किसी भी प्रकार की विशेष सूचना को प्राप्त कर सकते हैं। सिक्स नंबर पर चलते हैं, किस वेब सर्च इंजन का प्रयोग सबसे अधिक किया जाता है? तो आपको पता है गूगल का सबसे अधिक प्रयोग किया जाता है वर्ल्ड वाइड पे। तो सिक्स का ऑप्शन बनेगा बी। 7 नंबर पर चलते हैं, ईमेल भेजने के लिए आपको उसका क्या जानना जरूरी है, यानी कि जिसको आपको ईमेल भेजना है उसका आपको ईमेल एड्रेस पता होना चाहिए, तो उसके माध्यम से आप ईमेल भेज सकते हैं। तो 7 का ऑप्शन बनेगा बी। यहाँ पे 8 नंबर में .com के बारे में पूछा है, तो कॉम प्रकार की व्यवस्था वेबसाइट को सूचित करता है। तो 8 का ऑप्शन बनेगा ए, वाणिज्यिक, यानी कि कमर्शियल वेबसाइट होती है .com। तो 8 का ऑप्शन बनेगा ए। 9 नंबर पे चलते हैं, ISP का क्या मतलब है, यानी कि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। तो 9th का ऑप्शन बनेगा आपका नाम इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर डी।
तो इसमें इस पर कंफ्यूजन ना हो जाए, हिंदी अगर आपको नहीं लिखनी आती तो प्लीज़ एक बार लिख के देख लें, जिससे कि आपको सही हिंदी में लिखेंगे तभी आंसर आपका सही होगा। 10 नंबर पर चलते हैं। प्रोग्राम है जो वेब सर्विसेज रिसोर्सेज के लिए प्रयोग विशेष मार्गदर्शन प्रदान करता है। तो 10th का ऑप्शन बनेगा ब्राउज़र। 11 नंबर, विश्व भर में कौन सा वेब सर्च इंजन प्रयोग किया जाता है? तो 11 का ऑप्शन बनेगा बी। इंटरनेट पर किसी विशेष विशेष पर चर्चा को क्या कहलाती है? सामूहिक समाचार सामूहिक। 12th का ऑप्शन बनेगा बी। तो 12 का ऑप्शन बनेगा आपका बी। 13 नंबर पे चलते हैं। URL का पूर्ण रूप है, यानी कि URL का आपका फुल फॉर्म पूछा गया है, तो 13 का ऑप्शन बनेगा आपका यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, यानी कि थर्ड का बी ऑप्शन बनेगा यूनिफॉर्म। 14 नंबर, ऐसे विषय प्रोग्राम है जिनको जावा में लिखा जाता है, तो एप्लेट्स होते हैं। 14 का बी ऑप्शन बनेगा एप्लेट्स। FTP का मतलब क्या है? तो आपका FTP file transfer protocol होता है। तो 15 का ऑप्शन बनेगा डी, फील्ड ट्रांसफर प्रोटोकॉल बिल्कुल ना लगाएं, तो फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होगा ऑप्शन। तो ये थे आपके 15 क्वेश्चन के मॉक टेस्ट। अब इसी को हिंदी के मॉक टेस्ट में पार्ट नंबर 2 में चलते हैं और उनके क्वेश्चन को देखते हैं किस प्रकार से हैं। तो चलिए नीचे चलते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं। यदि आप HTTP, ये आपका वेबसाइट का URL दिया गया है, पते को टाइप करते हैं तो उसमें .org सूचित करता है कि यह एक क्या है। .org जो आपका है ये आपको बताना है क्या चीज़ है। तो फर्स्ट नंबर का ऑप्शन बनेगा आपका सी, संगठन संबंधी वेबसाइट है, यानी कि .org, .com, .gov इस प्रकार की जो वेबसाइटें होती हैं वो किससे संबंधित रखती हैं, तो आपकी जो .org है वो संगठन संबंधी वेबसाइट है। Second number, world wide web में किसी विशेष विषय को ढूंढने के लिए किस चीज़ का उपयोग किया जाता है? तो सर्च इंजन और इंडेक्स का यूज़ किया जाता है। तो सेकंड का ऑप्शन बनेगा सी। थर्ड नंबर पर चलते हैं। एक लोकप्रिय चैटिंग सेवा को कहा जाता है इंटरनेट रिले चैट, यानी कि थर्ड का ऑप्शन बनेगा आपका D, internet relay chat. Fourth number, जब आप किसी टॉपिक के लिए का प्रयोग करते हैं तो उसके द्वारा खोजी गई सूचना एक डेटाबेस के जैसे ढांचे में संगठित हो जाती है, उसको क्या कहते हैं? फोर्थ का ऑप्शन बनेगा आपका A, search engine. Fifth number पर चलते हैं। डोमेन नाम के पीछे डॉट के बाद आने वाले आखिरी भाग को क्या कहते हैं? तो फिफ्थ का ऑप्शन बनेगा डोमेन कोड्स, यानी कि .com, .in, .net इस प्रकार से, तो ये आपके डोमेन के कोड होते हैं। सिक्स नंबर चलते हैं। वेब पेज डिजाइन करते समय निम्नलिखित स्क्रिप्ट भाषा का प्रयोग किया जाता है। तो सिंपल सा है, HTML भाषा का प्रयोग किया जाता है। तो सिक्स का ऑप्शन बनेगा ए।
7 नंबर चलते हैं, ईमेल आपका क्या है? इंस्टेंट मैसेजिंग, यानी कि 7 का सी ऑप्शन बनेगा इंस्टेंट मैसेजिंग। और यहाँ पूछ लिया आपका IM का मतलब क्या है, तो IM वही आपका इंस्टेंट मैसेजिंग, 8th का सी। 9 नंबर चलते हैं, डायरेक्टरी सर्च को क्या कहा जाता है और क्या कहा जाता है, तो 9th का ये ऑप्शन बनेगा डायरेक्ट सर्च। डायरेक्टरी सर्च को डायरेक्ट सर्च भी कहा जाता है। 10 नंबर पे चलते हैं, URL आपका क्या है यहाँ पूछा गया है, तो URL आपका क्या है, 10th का ऑप्शन बनेगा ए, वर्ल्ड वाइड वेब के संसाधन का एक पता है, तो 10th का ऑप्शन बनेगा ए। 11 नेटस्केप नेविगेटर का एक प्रकार का है आपका ब्राउजर है, तो 11th का ऑप्शन बनेगा सी। 12 नंबर पर चलते हैं, कनेक्टिविटी का मूल सिद्धांत किससे संबंधित है, तो 12 का ऑप्शन बनेगा सी, लोगों और संसाधनों से जुड़ने के लिए कंप्यूटर नेटवर्क का प्रयोग करना। 13 नंबर पर चलते हैं, संचारण माध्यम को जो डेटा को पहुंचाता है जाना जाता है किस नाम से, 13 का ऑप्शन बनेगा आपका ए, उपकरणों को भेजना और प्राप्त करना। 14 नंबर, ब्लूटूथ रेडियो तरंग सूचना संचारण प्रणाली एक प्रकार का है जो लगभग एक दूरी के लिए बेहतर है। कितनी दूरी के लिए आपका ब्लूटूथ बेहतर है, तो 30 फीट की दूरी के लिए आपका ब्लूटूथ रेडियो तरंग बेहतर है, तो 30 का ऑप्शन बनेगा, 14 का ऑप्शन बनेगा ए। लास्ट क्वेश्चन है, डिजिटल कम्युनिकेशन के सहयोग देने के लिए सबसे बड़ी संस्थाओं द्वारा उपयोग की जाने वाली विशेष उच्च गति की लाइनें कहलाती हैं आपकी T1 and T3 लाइनें, तो 15 का ऑप्शन बनेगा डी। तो ये थे आपके मॉक टेस्ट, में आपको 30 क्वेश्चन को सॉल्व किया गया हिंदी के, इंटरनेट टेक्नोलॉजी के, और ICT में भी आपको ये हेल्पफुल होंगे। तो आशा करते हैं आपको सारे क्वेश्चन के आंसर मिल गए होंगे। कोई क्वेश्चन में डाउट हो तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। और वीडियो का जो PDF का लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में 24 आवर के अंदर आपको मिल जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर कर लें वीडियो को, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो मिलती रहे। तो thank you for watching.